हेलो एंड welcome दोस्तों, स्वागत है आप सभी का तिवारी एकेडमी में। दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम लोग जान लेंगे क्लास सेवन के साइंस का सेकेंड चैप्टर प्राणियों में पोषण के बारे में, और साथ ही जान लेंगे इस चैप्टर से जुड़े क्वेश्चंस और आंसर्स के बारे में। तो चलिए आज का ये वीडियो हम स्टार्ट करते हैं। तो फ्रेंड्स, जिस तरह से आप देख पा रहे हैं इस चैप्टर का हेडिंग है प्राणियों में पोषण। तो फ्रेंड्स चलिए सबसे पहले हम यह जान लेते हैं कि आखिर इस चैप्टर में हमें कौन सी बातें बताई गई हैं। तो फ्रेंड्स, जैसा इसके हेडिंग से ही पता चल रहा है आपको इस चैप्टर में प्राणियों में किस तरह से पोषण की प्रक्रियाएं संपन्न होती हैं उसके बारे में आपको समझाया गया है। जैसे मनुष्य के शरीर में किस तरह से पोषण की प्रक्रियाएं संपन्न होती हैं उनके बारे में, अमीबा के शरीर में किस तरह से पोषण की प्रक्रियाएं संपन्न होती है उनके बारे में, और साथ ही रूमिनेंट्स के शरीर में किस तरह से पोषण की प्रक्रियाएं संपन्न होती है उनके बारे में आपको बताया गया है। जिस तरह से आपको पिछले चैप्टर्स में पादपों के पोषण के बारे में समझाया गया था, अब आपको जान लेना है कि प्राणियों में किस तरह से पोषण संपन्न होते हैं। तो फ्रेंड्स चलिए सबसे पहले चैप्टर्स के हेडिंग्स में जो पोषण है ना, इस पोषण शब्द का आखिर हम लोग मतलब जान लेते हैं कि आखिर इस पोषण शब्द का आखिर क्या मतलब है। तो फ्रेंड्स जैसा आप सभी जानते हैं, पोषक तत्वों का हमारे भोजन के द्वारा आहार के रूप में ग्रहण करना जो हमारे शरीर के वृद्धि और विकास के लिए काफी सहायता होती है, ठीक, काफी सहायक होती है, उन्हें हम पोषण कह रहे हैं। यानी पोषक तत्वों का ग्रहण करना और उन्हें हमें शरीर के विभिन्न भागों तक पहुंचाना ताकि शरीर में वृद्धि हो सके, शरीर का विकास हो सके, इस पूरी प्रक्रियाओं का हम लोग पोषण कहते हैं। याद रखना है आपको। अब है पोषक तत्व क्या होते हैं। आपने पिछले चैप्टर्स में जाना फ्रेंड्स कि पोषक तत्व क्या होते हैं, कार्बोहाइड्रेट, प्रोटीन, फैट्स, जिन्हें हम पोषण पाने के लिए हम उन्हें ग्रहण करते हैं, पोषक तत्व कहलाते हैं। याद रखना है आपको पोषक तत्व क्या है और क्या है पोषण। काफी कॉमन क्वेश्चन है फ्रेंड्स। तो फ्रेंड्स अब आपको ध्यान से समझना है। तो फ्रेंड्स अब तक आपने जान लिया था कि वे जंतु, वे पौधे जो अपना भोजन खुद बनाते हैं उन्हें हम क्या कहते हैं, और जो दूसरों पर डिपेंड होते हैं, दूसरों पर निर्भर होते हैं, उन्हें हम क्या कहते हैं। तो आपने जाना स्वपोषी पोषण क्या है और विषम पोषी पोषण आखिर क्या होता है। तो आज हम लोग जानेंगे विषम पोषी पोषण के ही एक कैटेगरी वर्गीकरण जो कि होलोजोइक न्यूट्रिशन यानी प्राणी सम पोषण के बारे में है, ठीक है ना। आखिर ये क्या होते हैं प्राणी सम पोषण, उसके ही बारे में आज का ये चैप्टर है। तो फ्रेंड्स, सबसे पहले हम लोग विषम पोषी पोषण के बारे में कुछ बातें जान लेंगे। जैसे अपने लास्ट के चैप्टर्स में जाना था कि परजीवी पोषण क्या होता है। परजीवी पोषण में जो भी जीवधारी होते हैं वे दूसरों के शरीर से अपना पोषण ग्रहण करते हैं, जैसे जोंक, केंचुए, खटमल, मच्छर, ये सभी परजीवी पोषण के अंतर्गत आते हैं। नेक्स्ट हमें जान लेना है मृतोपजीवी पोषण के बारे में। मृतोपजीवी पोषण में जो जीवधारी थे वे सड़े गले कार्बनिक पदार्थों से अपने पोषण को पूरा कर रहे थे। उसमें अर्थवॉर्म, केंचुओं का भी नाम आता है, ठीक है ना। तो वे सड़े गले कार्बनिक पदार्थों से अपना पोषण कर रहे हैं, मृतोपजीवी पोषण कहलाते हैं। सहजीवी पोषण क्या थे यह भी आपने जाना था। तो सहजीवी पोषण में विभिन्न प्रकार के दो अलग-अलग किस्म के प्राणी और जीवधारी एक दूसरे से लाभान्वित हो रहे थे, एक दूसरे को आश्रय और पोषण दे रहे थे, ठीक है ना। आपने जाना ये बातें लास्ट के चैप्टर्स में भी। जैसे उदाहरण के रूप में अगर कहा जाए, दीमक के पेट में टर्माइट नाम का एक बैक्टीरिया पाया जाता है जो सेल्यूलोज का पाचन करता है। आप सभी जानते हैं दीमक लकड़ी को खाता है, लकड़ी में सेल्यूलोज होते हैं, ठीक है ना। कच्चे पदार्थों को भी खाता है दीमक, कूर कूर के धीरे धीरे, समझना है आपको बातों को। सेल्यूलोज का पाचन वह बैक्टीरिया करती है, ठीक है ना। ट्राइकोनिम्फा के नाम से जाना जाता है, ध्यान रखना है आपको। और वह उन्हें उसके बदले में एनर्जी प्रोवाइड करती है, याद रखना है। यह सिम्बायोटिक न्यूट्रिशन का, सहजीवी पोषण का काफी अच्छा एग्जाम्पल है। इसके अलावा आपने जाना था कि जितने भी दाल जातीय जो भी पौधे हैं उनके जड़ों में राइजोबियम नाम का एक बैक्टीरिया पाया जाता है, ठीक है। यह भी सहजीवी पोषण का ही एक अच्छा उदाहरण है। अब हम लोग जान लेंगे कि होलोजोइक न्यूट्रिशन, प्राणी सम पोषण के बारे में, ठीक है ना, या फिर आप बोल सकते हैं पूर्णजीवी पोषण के बारे में, यह आखिर क्या होता है, इसे पहले हमें समझना है। तो फ्रेंड्स, यह एक ऐसी प्रक्रिया है, यह एक ऐसा प्रोसेस है जो काफी जटिल होती है, ठीक है ना। यह किन प्राणियों में संपन्न होती है? तो फ्रेंड्स, यह शाकाहारी में या मांसाहारी में या सर्वाहारी में या फिर वे सभी पद, वे सभी जीवधारियों में जो, अ, केचुए को खाती हैं, या फिर आप बोल सकते हो, अ, अ, जो भी बाज है, जो भी गिद्ध है, उन सभी में होती है। इसके अलावा जो भी इंसेक्ट को खाते हैं, टोड वगैरह, ठीक है ना, मेढक वगैरह, उन सभी में इस तरह के पोषण ही प्रक्रियाएं संपन्न होती हैं। तो फ्रेंड्स, प्राणी सम पोषण या फिर पूर्ण भोजी पोषण के अंतर्गत हमें कुछ बातों को इस चैप्टर में हमें जान लेना है। जैसे यह पूरी प्रक्रिया एक जटिल प्रक्रिया है जिसमें भोजन के अंतःग्रहण से लेकर बहिष्करण तक पूरी प्रक्रिया संपन्न होती है, जिसमें हमें जानना है अंतःग्रहण, पाचन, देन अवशोषण, स्वांगीकरण और बहिष्करण। ये पूरी पांच प्रक्रियाओं को हमें इस चैप्टर में बताया गया है जो प्राणी सम पोषण के उदाहरण है। आपको समझना है, प्राणी संपोषण में इन्हीं प्रक्रियाओं से पोषण जो है वो संपन्न होती है। जैसा मैंने आपको बताया कि यह शाकाहारी, मांसाहारी, सर्वाहारी या फिर कैरियन फीडर और इंसेक्टिवरस में ये जो है ये वर्क करते हैं, काम करते हैं, उनमें इसी तरह का पोषण की प्रक्रियाएं होती हैं, ठीक है ना। तो फ्रेंड्स, जैसा आप सभी देख पा रहे हैं, हमारा जो पहला शब्द है वह है पाचन। पाचन किसे कहते हैं उसे हमें पहले समझना है। तो फ्रेंड्स, भोजन में भोजन जो होते हैं ना वो एक जटिल पदार्थ होते हैं। जटिल पदार्थों को तोड़कर सरलीकृत कर देना ही पाचन की प्रक्रिया में होती है। इसे पहले आपको समझना है। जब भी हम अपने भोजन को मुख गुहा से लेते हैं अंदर, और यह भोजन उस समय जटिल फॉर्म में होता है, जटिल रूप में होता है, ठीक है ना। ये जटिल पदार्थ तोड़ जाते हैं, पाचन के दौरान आसानी से विघटित हो जाते हैं। यह प्रक्रिया ही पाचन की प्रक्रिया होती है, जहां पर जटिल पदार्थों का विघटन संपन्न होता है। यह कौन सी प्रक्रिया में होती है? यह पाचन की प्रक्रिया में पूरी होती है। याद रखना है आपको फ्रेंड्स, ठीक है ना। पाचन की जो प्रक्रिया है वो मनुष्यों में किस प्रकार से संपन्न होती है उससे पहले आपको समझना है। तो फ्रेंड्स चलिए सबसे पहले हम जान लेते हैं कि आखिर मानव में पाचन की प्रक्रिया आखिर किस प्रकार से संपन्न होती है। जैसा आप सभी देख पा रहे हैं मानव में पाचन। तो फ्रेंड्स सबसे पहले हम जान लेंगे कि आखिर मनुष्य में जो पाचन की प्रक्रिया संपन्न हो रही है उसमें विभिन्न प्रकार के भाग जो है वो काम करते हैं। वो भाग आखिर क्या है, जैसा आप सभी देख पा रहे हैं पिक्चर्स में भी मुख गुहिका है, नंबर दो ग्रास नली या ग्रसिका है, नंबर तीन आमाशय है, नंबर फोर क्षुद्रांत है, नंबर फाइव बृहदांत्र है और मलद्वार है। समझ रहे हैं आपको बातों को, ठीक है ना। तो फ्रेंड्स यह पाचन आपने जाना कि पाचन की प्रक्रिया में जितने भी जटिल कार्बनिक पदार्थों को तोड़कर सरल कार्बनिक पदार्थों में तोड़ देना ही पाचन की प्रक्रिया है। यह क्या है इससे पहले समझते हैं, ठीक है ना। तो फ्रेंड्स जैसा आप सभी जानते हैं, जब भी हम लोग किसी भी पदार्थ को ग्रहण करते हैं, जैसे हम लोग कार्बोहाइड्रेट को ग्रहण करते हैं ना, तो वो हमारे शरीर में शर्करा के रूप में टूट जाती है, विघटित हो जाती है। कार्बोहाइड्रेट हमें कहां से मिलती है? जैसे आपने जाना कार्बोहाइड्रेट के सोर्स क्या है। कार्बोहाइड्रेट जब भी हम लेते हैं तो हमारे पाचन के दौरान वह टूट जाती है, टूटकर वो शर्करा शुगर के फॉर्म में चली जाती है, ठीक है। इसी प्रकार आपने जाना कार्बोहाइड्रेट एक जटिल पदार्थ में था, विघटन हुआ शर्करा में, याद रखना है आपको, ठीक है ना फ्रेंड्स।
तो उस प्रकार हमारे जो मनुष्य के पाचन में जो क्रियाएँ वो कैसे संपन्न हो पा रही हैं, बस उसी के बारे में आज का ये चैप्टर है। जैसा आप सभी देख पा रहे हैं, जो पहला नाम है मुख्य गुहिका। पहले आपको समझना है कि हमारे शरीर में ये जो आप ये नली देख पा रहे हैं ना, ये ही ये पूरा पाचन प्रक्रिया को संपन्न करने में हमें सहायक करती है। तो ये पूरी नली एक ही है, सबसे पहले आपको जानना है, ये एक ही नली है जो अलग-अलग जगह पर अलग-अलग नाम से परिचित है और अलग-अलग चूंकि नाम से परिचित है, अलग-अलग इसके पार्ट्स हैं, तो जाहिर सी रूप है ये इनके अलग-अलग काम भी होंगे, ठीक है ना। आप देख पा रहे हैं ये मुख गुहिका है, ये लाला ग्रंथि है, ठीक है ना। आप देख पा रहे हैं आमाशय, अग्नाशय, क्षुद्रांत, बृहदांत, मलाशय और गुदा, ये जो जितने भी सारे पार्ट्स भागों के नाम आपने देखा, लेकिन यहां पर जो नली है वो एक ही है। आप देख पा रहे हैं ये पूरी नली एक ही है, ठीक है ना। और यहां पर अलग-अलग जगहों पर इसके अलग-अलग नाम है, इससे आपको पहले समझना है, ठीक है ना फ्रेंड्स। तो फ्रेंड्स चलिए सबसे पहले हम जान लेते हैं कि आखिर ये मुख गुहिका क्या होती है। तो फ्रेंड्स साधारण शब्दों में मुख गुहिका का मतलब होता है मुख द्वार, जहां से हम भोजन को ग्रहण करते हैं, वह होता है मुख गुहिका। नंबर दो, ग्रास नली या ग्रसिका क्या है? तो फ्रेंड्स मुख गुहिका के बाद जो एक नली है जिसमें से भोजन हमारे आमाशय में आती है, आमाशय और मुख गुहिका के बीच की जो नली है उसे हम लोग कहते हैं ग्रास नली। यानी ग्रास नली यहां से लेकर यहां तक के जो पार्ट है ना, भाग है, उसे हम लोग ग्रसिका या फिर ग्रास नली कह रहे हैं। इसे आपको पहले समझना है, ठीक है ना। नेक्स्ट हम लोग आगे बढ़ेंगे और जान लेंगे कि आखिर आमाशय क्या होती है। तो फ्रेंड्स आमाशय भी हमारी इस ग्रास नली का ही भाग है, जहां पर भोजन आकर चार, तीन से चार घंटे रहते हैं पहले, ठीक है ना, जहां से कई सारे पाचक रस की सहायता से ये भोजन का पाचन जो है वो शुरू हो जाता है। इसे आपको समझना है। उसके बाद का जो भाग है वह है क्षुद्रांत। आप देख पा रहे हैं क्षुद्रांत जो हल्के जो पिंक कलर आप देख पा रहे हैं, जो हल्के पिंक कलर है वो है क्षुद्रांत, ठीक है ना। यहां पर भोजन का पूरी तरह से पाचन हो जाता है और अवशोषण भी हो जाता है, ठीक है ना। तो यह है क्षुद्रांत वाला भाग। जैसे मैंने कहा कि आमाशय में तीन चार घंटे आके भोजन रहते हैं, वहां पर कई सारे एंजाइम्स, कई सारे जो रस उनसे मिलते हैं, उन्हें पाचन में सहायक करते हैं, ठीक है ना। लेकिन पूरी तरह से खाना पचता है क्षुद्रांत में, याद रखना है आपको। और बृहदांत यानी बड़ी आंत वह जगह है जहां पर अवर्ज्य पदार्थ आकर जमा होने लगते हैं और लास्ट में पानी और नमक का जो भी बचे हुए हैं उस पदार्थ में उनका अवशोषण कर लिया जाता है। और मलाशय और मल द्वार आप देख पा रहे हैं लास्ट के ये जो भाग है, इनसे मल जो है, जो वज्र पदार्थ है हमारे शरीर में जो भी क्रियाएं हो रही हैं उनसे जो वज्र पदार्थ बन रहे हैं उनके दौरान तो मलाशय और गुद्दा से ये बाहर निकाल दिए जाते हैं। ये टोटल प्रोसेस है, ये टोटल प्रक्रिया है, ठीक है ना। मनुष्य में पाचन की प्रक्रिया इसी तरह से संपन्न होती है। पहले क्या होता है, पहले आप देख पा रहे हैं भोजन हम मुंह में लेते हैं, धीरे धीरे ग्रास नली ग्रसनी से भोजन आती है आमाशय से, आमाशय में आमाशय से देन जुड़े होते हैं अग्नाशय, यकृत, ये सब पित्ताशय ये जुड़े होते हैं, उन्हें ये हेल्प करते हैं, सहायता करते हैं भोजन को पाचन में, ठीक है ना। देन ये आते हैं क्षुद्रांत में, देन क्षुद्रांत से बृहदांत में वर्ज्य पदार्थ आकर ये निष्कासित कर दिए जाते हैं मलय, मलाशय या फिर गुदाशय। तो फ्रेंड्स अब हम लोग जान लेंगे अंतःग्रहण के बारे में, जैसा आप सभी देख पा रहे हैं। अंतःग्रहण क्या है? भोजन का शरीर के अंदर तक में लेना, ठीक है ना, यानी आहार नाल तक पहुंचाना भोजन का, जिसे हम लोग अंतःग्रहण कह, कह रहे हैं। आप देख पा रहे हैं अंतःग्रहण कहलाती है। नेक्स्ट हमें आगे बढ़ना है और जान लेना है कि आखिर इस अंतःग्रहण के बाद नेक्स्ट जो है अगला जो कदम है वह भोजन का क्या होता है, ठीक है ना। जिस तरह आप सभी जानते हैं मुख गुहा के मुख गुहिका के साथ जो है यह भोजन जो है वो उनका पाचन शुरू हो जाता है, जहां पर लाला रस काफी उससे हेल्प करते हैं। भोजन जटिल पदार्थों में होता है, उनका विघटन हमारे मुख गुहिका से ही शुरू हो जाता है, जहां पर लाला ग्रंथियां से निकलती हैं लाला रस, जैसा आप सभी देख पा रहे हैं लाला रस निकलती है और यह देन भोजन को क्या करती है, यह नरम करती है, मुलायम बना देती है, आपको समझना है। और देन यह इनका जो मेन विघटन का जो काम है, जिन्हें तोड़ दिए जाते हैं छोटे-छोटे टुकड़ों में, इसमें जो हमारे शरीर के जो भाग काम करती है उनमें मुख गुहिका के अंदर दांतें काम करती है, ठीक है ना। दांत से भोजन जो है वो छोटे-छोटे कण और बारीकी से पीस दिए जाते हैं, मसल दिए जाते हैं और देन लाला जो है उन्हें नरम बनाकर, काफी कोमल बनाकर हमारे आहार नाल तक पहुंचाती है। आहार नाल से आप सभी जानते हैं कि आहार, इसमें आप सबसे बड़ी बात यही है कि आहार नाल से पहुंचने के पहले तक की जो घटनाएं होती हैं वो संपूर्ण होती हैं जीभ के द्वारा। जीभ एक मांसल पेशी अंग है, आगे जो पीछे की ओर मुख्य गुहिका के अधर तल से जुड़ी होती है। यह भोजन को दाहिने बाहिने तरफ चारों तरफ अच्छे से लाला के साथ भोजन को आ, मिलाने का अच्छे से काम करती है और साथ में यह भोजन को धकेल देती है आहार नली में, और आहार नली में भोजन जाते ही आप देख पा रहे हैं भोजन सीधे ग्रसिका से होते हुई आमाशय तक पहुंचती है। लेकिन ये आपको याद रखना है, भोजन जो ग्रसिका से होती हुई, ग्रास नली से होती हुई जो आमाशय में पहुंचती है, उसमें भोजन का एक स्पेसिफिक, एक विशिष्ट गति होता है। उस गति को हम लोग पेरिस्टालसिस गति के नाम से जानते हैं। याद रखना है, पेरिस्टालसिस गति के माध्यम से ही भोजन ग्रसिका के माध्यम से होती हुई आमाशय तक पहुंचती है। यह बात भी आपको जान लेनी है फ्रेंड्स, ठीक है ना। अब हम लोग आगे बढ़ेंगे और जान लेंगे कि आखिर यह जो भोजन नली और ग्रसिका, जिस तरह मैंने बताया आपको कि यह कौन सा भाग है। तो फ्रेंड्स, जैसा मैंने आपको वीडियोस के स्टार्टिंग में ही बताई कि मुख गुहिका से आमाशय से आमाशय तक इसके बीच में जो नली पाई जा रही है उसे हम लोग भोजन नली या फिर ग्रसिका के नाम से जानते हैं। इस नली के माध्यम से ही भोजन मुख गुहिका से होकर हमारे आमाशय तक में पहुंचती है। यह बात आपको जान लेनी है। इसकी जो दीवारें होती हैं काफी, ऐसे आप बोल सकते हो, काफी प्लेन होती है, काफी समतल होती है, काफी चिकनी होती है, जहां पर लाला जो है, लाला रस जो लाला ग्रंथि से निकलकर निकलती है, भोजन को काफी नरम मुलायम बना देती है और पेरिस्टालसिस गति के माध्यम से होती हुई भोजन आमाशय तक पहुंचती है। और आमाशय के बारे में हम लोग कुछ बातें जान लेंगे फ्रेंड्स, जैसा आप सभी देख पा रहे हैं। आमाशय की जो दीवार होती है, यह दीवार काफी पतली होती है, ठीक है ना, काफी चिकनी होती है। इसके जो भाग हैं वो ऊपर की तरफ चौड़े होते हैं और निचले हिस्से में यह काफी पतली होती है। ऊपर का जो हिस्सा है यह ग्रास नली से जुड़ा होता है और नीचे वाला जो हिस्सा है वह क्षुद्रांत यानी छोटी आंत के साथ जुड़ा होता है। यह बात भी आपको जान लेनी है। इसकी जो आकृति होती है ये यू के आकार की होती है और यही पर, यही वह जगह है आमाशय जहां पर भोजन सबसे पहले आकर जमा होता है और यहां पर भोजन तीन से चार घंटे तक रहता है। और यहां पर इस आमाशय में रहने वाले विशेष प्रकार के आंतरिक स्तर में इसके दीवारों पर काफी सारे अम्ल भी पाए जाते हैं, ठीक है ना। जैसे आप सभी जानते हैं हाइड्रोक्लोरिक एसिड, हाइड्रोक्लोरिक अम्ल, पाचक रस, इसके अलावा श्लेष्मल, ये जो है ये काफी आमाशय की अंदरूनी सतह पर ये पाए जाते हैं। अब क्या होता है, ये करते क्या है, इसे आपको पहले समझना है। अम्ल जो है वो काफी भोजन को ये एसिडिक बना देते हैं, ठीक है ना, अम्लीकृत कर देते हैं, आपको समझना है। और इसमें श्लेष्म अम्ल जो पाए जाते हैं, पाचक रस जो पाए जाते हैं, श्लेष्म अम्ल क्या करता है, इसमें भोजन में उपस्थित कई सारे बैक्टीरिया जीवाणुओं को अंततः यह मार देता है। लेकिन सबसे पहले आपको बात यह जान लेनी है, भोजन का प्रथम जो बैक्टीरिया और जीवाणु को नष्ट करने का काम है, यह हमारे मुख गुहिका से यानी लाला ग्रंथि से ही स्टार्ट हो जाता है। लाला ग्रंथि से निकलने वाला रस काफी सारे बैक्टीरिया को नष्ट कर देता है और बचे खुचे बैक्टीरिया जो है वो आमाशय में आकर मर जाते हैं। और then hydrochloric acids, hydrochloric अम्ल भोजन को एसिडिक बना देते हैं और इसकी दीवारों से यानी आमाशय की दीवारों से निकलने वाला पाचक रस भोजन को पाचन में काफी सहायक करता है। यह बात भी आपको जान लेनी है फ्रेंड्स, ठीक है ना। नेक्स्ट हम लोग आगे बढ़ेंगे और जान लेंगे कुछ बातें आखिर क्षुद्रांत के बारे में। जैसा आप सभी देख पा रहे हैं क्षुद्रांत, तो फ्रेंड्स क्षुद्रांत तक भोजन पहुंचने से पहले सबसे पहले आपको यह बात जान लेनी है कि प्रोटीन, प्रोटीन जैसे खाद्य पदार्थों का जो विघटन है वह आखिर आमाशय में होता है। यह बात आपको जान लेनी है क्योंकि आमाशय में ऐसे बहुत सारे एसिड्स, बहुत सारे ऐसे अम्ल, बहुत सारे ऐसे पाचक रस निकलते हैं जो प्रोटीन का विघटन कर देते हैं। नेक्स्ट हमें जान लेना है क्षुद्रांत के बारे में। यह सात दशमलव पांच मीटर लंबी एक कुंडली नली होती है, ठीक है ना। और यहां पर भोजन का संपूर्ण पाचन होता है और अवशोषण भी होता है, जैसा आप सभी जानते हैं। और यह यकृत एवं अग्नाशय से स्रावित होती है, यह बात भी आपको जान लेनी है, ठीक है ना। इसके अतिरिक्त इसमें काफी सारे रस जो है वो भी स्रावित होते हैं, जैसा आप सभी देख पा रहे हैं। अब है यकृत के कलर के बारे में, यकृत के रंग के बारे में। तो यह लाल भूरे रंग की ग्रंथि है जो उदर के ऊपरी भाग में दाहिने दक्षिण और अवस्थित होती है। यह शरीर की सबसे बड़ी ग्रंथि है। कौन? पहले आपको यह जान लेना है, यकृत, ठीक है ना। यकृत हमारे शरीर की सबसे बड़ी ग्रंथि होती है। यह पित्त रस का स्रावित करती है। तो फ्रेंड्स यह पित्त रस ऐसा रस जो भोजन को पचाने में काफी मददगार होता है। इसमें 90% जो पदार्थ होते हैं वो पानी के ही होते हैं। ये हल्के पीले रंग का द्रव्य होता है, ठीक है ना फ्रेंड्स। नेक्स्ट हमें जान लेना है कि यह पित्त रस किस जगह में संग्रहित होते हैं, किस जगह पर जमा होते हैं। याद रखना है यह यकृत से निकलती है पित्त रस, ठीक है ना। और यकृत जो है हमारे शरीर का सबसे बड़ा ग्रंथि होता है, ठीक है ना। और पित्त रस इनसे निकलती है। पित्त रस भोजन को पचाने में काफी मददगार, काफी सहायक होती है। और पित्त रस जो है वह किस थैली में संग्रहित होती है, उस थैली का नाम है पित्ताशय, ठीक है ना। यह बात भी आपको जान लेनी है। तो फ्रेंड्स अब तक आपने जाना कि जो प्रोटीन है वो आमाशय में आकर विघटित होती है, ठीक है ना। और जो वसा है वो क्षुद्रांत में आकर विघटित होती है। क्षुद्रांत के साथ कई सारे थैली जो है वो जुड़े होते हैं, जैसे यकृत के और जैसे पेनक्रियास के, अग्नाशय के। याद रखना है आपको, ठीक है ना, इन बातों को। आखिर ये विघटन होता क्या है और कैसे विघटन हो रहा है जिसके कारण से हमें एनर्जी मिल रही है, जिसे हम लोग पाचन कह रहे हैं। तो फ्रेंड्स, जैसा आप सभी जानते हैं, कार्बोहाइड्रेट विघटित होकर ग्लूकोज में बदल जाती है हमारे शरीर में। याद रखना है आपको, ठीक है ना। कार्बोहाइड्रेट बदल जाती है, विघटित हो जाती है, टूट जाती है पाचन में, किसमें, शर्करा में, ठीक है ना, याद रखना है आपको। और नेक्स्ट हम लोग जान लेंगे कि ये जो वसा है ना, ये वसा यानी फैट, ये किसमें विघटित हो जाती है, ये फैटी एसिड्स में और ग्लिसरॉल में ये टूट जाती है। यह बात भी आपको जान लेनी है। और प्रोटीन जो है यह टूट जाता है अमीनो एसिड्स में। इन प्रकार से जो पोषक तत्व है हमारे शरीर में उनका विघटन हो जाता है, जिसे हम लोग पाचन की क्रिया हम लोग कहते हैं, जैसा मैंने आपको वीडियोस के स्टार्टिंग में ही बताई थी। तो फ्रेंड्स, अब हम लोग जान लेंगे कि आखिर क्षुद्रांत में अवशोषण कैसे हो पाता है। तो फ्रेंड्स, जिस तरह आपने जाना कि भोजन जो है पच गए हैं, ठीक है ना, अब ये भोजन क्षुद्रांत में पचा हुआ भोजन अवशोषित होकर आ जाते हैं। तो अब है अवशोषण वह माध्यम है जिसके माध्यम से वह प्रकार है, जैसे भोजन के पौष्टिक जो आहार होते हैं ना, जो पौष्टिक तत्व होते हैं, वो विभिन्न प्रकार के रक्त वाहिनियों में पहुंचा दिए जाते हैं, ठीक है ना। ये पहुंचाने का काम, ये अवशोषण का काम कौन करती है? ये अवशोषण का काम क्षुद्रांत में उपस्थित दीर्घ रोम एवं या फिर आप बोल सकते हैं उन्हें रसांकुर, ऐसी संरचनाएं जो क्षुद्रांत में पाई जाती है वो इन्हें संपन्न करती है, ठीक है ना। अवशोषण में होता क्या है? अवशोषण में भोजन में उपस्थित पौष्टिक द्रव्यों को दीर्घ रोम या रसांकुर अवशोषित कर लेती है और रक्त वाहिनियों के माध्यम से हमारे शरीर के विभिन्न भागों द्वारा उन्हें उनमें पहुंचा दिए जाते हैं। अब हमें जान लेना है कि आखिर स्वांगीकरण से आखिर क्या मतलब है। तो फ्रेंड्स, स्वांगीकरण कहने का तात्पर्य जहां पर हमें हमारे शरीर को जिस पौष्टिक द्रव्य की आवश्यकता होती है उन्हें विभिन्न माध्यमों द्वारा जैसे रक्त वाहिनियों के द्वारा पहुंचा दिया जाना ही स्वांगीकरण करना ही कहलाता है। याद रखना है, स्वांगीकरण मतलब हमारे शरीर में जो भी नीडेड है, जो भी आवश्यक पौष्टिक द्रव्यों की जो घटती है ना, वो स्वांगीकरण के माध्यम से पूरी होती है। स्वांगीकरण में पौष्टिक जो पदार्थ है वो विभिन्न भागों तक पहुंचा दिए जाते हैं, उन्हें ही हम लोग स्वांगीकरण कहते हैं। याद रखना है आपको, ठीक है ना। तो फ्रेंड्स, अब हम लोग आगे बढ़ते हैं।
और जान लेते हैं कि आखिर बृहदांत आखिर क्या होता है। तो फ्रेंड्स तो फ्रेंड्स आपने जाना कि किस प्रकार से भोजन जो है वो क्षुद्रांत में आ गए हैं और देन बहुत ऐसे भोजन के भाग हैं जिसमें अब पौष्टिक पदार्थ नहीं बचे हुए हैं, अब वे बेकार हो गए हैं, वज्र पदार्थ के रूप में वे हो गए हैं, ठीक है ना। तो वज्र पदार्थ अब लास्टली आ जाते हैं, अंततः आ जाते हैं बृहदांत्र में, जिसे हम लोग बड़ी आंत कहते हैं। बड़ी आंत के बारे में आपको पहले कुछ बातें जान लेना है। बड़ी आंत जो होती है वो छोटी आंत की अपेक्षा ज्यादा चौड़ी होती है, इसकी लंबाई डेढ़ मीटर के लगभग होती है, ठीक है ना। इसका मुख्य जो काम होता है वो क्या होता है, वो जो भी पदार्थ अब उपस्थित है बृहदांत में उनसे अब जल का अवशोषण कर लेती है, नमक का अवशोषण कर लेती है, ठीक है ना। और देन उसके बाद क्या होता है, ये मलाशय में पहुंच जाता है, ठीक है ना। और उस मलाशय के माध्यम से, मलद्वार के माध्यम से वज्र पदार्थों का निष्कासन हमारे शरीर के द्वारा कर दिया जाता है, ठीक है। यह बात भी आपको याद रखनी है, ठीक है ना, जिसे हम लोग मल त्यागना कहते हैं। तो मल का त्यागकरण कैसे हो पाता है, जिसे हम लोग निष्कासन कहते हैं। हमारे शरीर के वज्र पदार्थों का समय समय पर बाहर निकालना ही निष्कासन कहलाता है, ठीक है ना फ्रेंड्स। तो फ्रेंड्स अब हम लोग जान लेंगे कि आखिर घास खाने वाले जंतुओं में पाचन किस प्रकार से संपन्न होती है। आप सभी जानते हैं कि घास खाने वाले आखिर जंतुएं कौन-कौन सी हैं, गाय, बैल, भैंस, घोड़ा, उनमें पाचन किस प्रकार से संपन्न होता है, चलिए जानते हैं। तो फ्रेंड्स सबसे पहले आपको यह बात जान लेनी है कि उनमें जो आमाशय है उनकी जो नंबर्स होती है वो चार होते हैं। जैसे उनमें से एक को र्यूमेन कहते हैं, दूसरे को रेटिकुलम कहते हैं, तीसरे को ओमेसम कहते हैं और चौथे को एब ओमेसम कहते हैं। यानी र्यूमेन, रेटिकुलम, ओमेसम, एब ओमेसम है। ये र्यूमेन एक बड़ा सा भाग है, ठीक है, एक बड़ा बड़ी सी थैली है जहां पर 50 से 60 गैलोन्स जो खाद्य पदार्थ है वो संग्रहित होते हैं। रेटिकुलम वह हिस्सा है जहां पर भोजन के साथ आए बहुत सारे ऐसे वज्र पदार्थ जो, जो जंतु खा लेते हैं उनमें रेटिकुलम एक छलनी जैसा काम करता है, वो उनसे छान देती है और वो रेटिकुलम में जाकर जमा हो जाती है। जैसे घास खाने के साथ बहुत से ऐसे वो तारों को भी खा लेते हैं, प्लास्टिक्स को भी खा लेते हैं, तो वह उनके रेटिकुलम में जाकर जमा हो जाता है। यह बात भी आपको जान लेनी है। तो फ्रेंड्स अब हमें जान लेना है कि आखिर ये जो प्रथम आमाशय होता है ना, जिसे हम लोग र्यूमन कह रहे हैं, ये जो होता है इसका मेन आमाशय है, ठीक है ना। घास खाने वाले जंतुओं का जो मुख्य आमाशय यही होता है। अब हमें जान लेना है कि आखिर जुगाली करना किसे कहते हैं। तो फ्रेंड्स भोजन को सर्वप्रथम खाकर ये र्यूमेन में रखते हैं और र्यूमेन से पुनः मुख में ले आते हैं और मुख में ये धीरे धीरे चबाते रहते हैं और पुनः मुख से मुख से र्यूमन तक ले जाते हैं। इस प्रोसेस, इस प्रक्रिया को ही जुगाली करना कहते हैं। जुगाल में होता क्या है, भोजन का आंशिक पाचन होता है। इसे बात में आपको जान लेना है। ये जुगाल को ही हम लोग एक साधारण शब्दों में कड कहते हैं। कड वर्ड का ही मतलब होता है वह भोजन जिसका आंशिक पाचन हुआ हो। यह बात भी आपको जान लेनी है, ठीक है ना फ्रेंड्स। तो फ्रेंड्स जुगाली वह प्रोसेस है, जैसा मैंने बताया, र्यूमन से मुख तक ले आना, मुख से पुनः जो है वो ले जाना र्यूमन तक, ये जो है प्रोसेस जुगाली कहलाता है। अब हम लोग जान लेंगे कि आखिर ये रोमंथन आखिर क्या होती है। जैसा मैंने आपको बताया रोमंथन, ठीक है ना, ये समय समय पर ये करती रहती है। कौन? जो घास खाने वाले जो भी प्राणी होते हैं, ठीक है ना। तो अब है कि ये रूमिनेंट कौन होते हैं? रूमिनेंट वे प्राणी होते हैं जो ऐसे जुगाली करते हैं, ठीक है ना। रोमंथन जो करते रहते हैं उन्हें हम लोग रूमिनेंट, इंग्लिश वर्ड है, उन्हें हम लोग रूमिनेंट कहते हैं, ठीक है ना, अथवा रोमंथी कहलाते हैं, जो बार बार क्या करते हैं, अपने खाने को रोम र्यूमेन से लेकर मुख गुहा तक और पुनः मुख गुहा से अच्छी तरह से चबाकर पुनः र्यूमेन तक ले जाते हैं। ऐसे काम करते हैं ये घास खाने वाले जानवर। हम मनुष्य इसे कदापि भी नहीं कर सकते, यह बात भी आपको जान लेनी है। इसे इसलिए इसी ऐसे जानवरों को रूमिनेंट हम कहते हैं अथवा रोमंथी कहते हैं। तो फ्रेंड्स अब हमें जान लेना है सेल्यूलोज के बारे में। जैसा आप सभी देख पा रहे हैं ये सेल्यूलोज क्या होता है। तो फ्रेंड्स सेल्यूलोज एक प्रकार का कार्बोहाइड्रेट होता है, ठीक है ना। साधारण शब्दों में अगर हम कहें तो यह एक आहारी रेशे होते हैं जिनका पाचन संभव नहीं हो पाता है। इनके पाचन के लिए काफी स्ट्रॉन्ग पाचक रस की आवश्यकता होती है और काफी सारे जानवर इंक्लूडिंग अगर अंतर्गत लिया जाए मनुष्य भी सेलुलोज का पाचन नहीं कर पाता है, लेकिन घास खाने वाले जानवर इसे आसानी से हजम कर लेते हैं क्योंकि इनके पाचक रस काफी कड़वे होते हैं, काफी स्ट्रांग होते हैं और इनके पेट में एक विशेष प्रकार का बैक्टीरिया होता है जो सेलुलोज का पाचन कर लेता है। याद रखना है आपको, सेलुलोज एक प्रकार का कार्बोहाइड्रेट होता है, याद रखना है। इसे आप आहारी रेशे भी कह सकते हैं साधारण शब्दों में, ठीक है ना। मानव और बहुत से ऐसे जंतु हैं जिन जो सेलुलोज का पाचन नहीं कर पाते हैं, लेकिन घास खाने वाले प्राणी कर लेते हैं, ठीक है ना। अब हमने आगे बढ़ना है इस वीडियो में और जान लेना है कि आखिर अमीबा में किस प्रकार से संभरण और पाचन होते हैं। तो फ्रेंड्स आप सभी जानते हैं अमीबा एक कोशिकीय प्राणी होता है, काफी छोटा जीव है, खुली आंखों से नहीं दिखाई देने देता है, इसे देखने के लिए माइक्रोस्कोप की जरूरत होती है। इनके जो शरीर होते हैं वो एक जेलीनुमा स्ट्रक्चर, एक जेलीनुमा संरचना जैसे बने होते हैं, जिन्हें हम लोग साइटोप्लाज्म कहते हैं। याद रखना है, इसमें एक कोशिकीय प्राणी है, इसलिए इसमें आप अलग रूप से इनके ना ही सिर, हाथ, पैर, शरीर नहीं देख पाओगे, ठीक है ना। इसे आपको पहले समझना है। उनमें पोषण उनमें कैसे हो पाता है, एकदम बिल्कुल मनुष्य के जैसा, वो भी इसी पांचों रास्ते का ही, जैसे मैंने आपको बताया था कि किस प्रकार से पांचों क्रियाएं जो संपन्न होती है मनुष्य में, उसी प्रकार से इसमें भी संपन्न होती हैं, ठीक है ना। तो फ्रेंड्स, जैसा आप सभी जानते हैं, ये जो है चलते हैं जब किसी भी भोजन को ग्रहण करने के लिए, जब किसी ऐसे शिकार को टारगेट करते हैं तो वो कैसे इसे ग्रहण कर पाते हैं। तो फ्रेंड्स, सबसे पहले मैं आपको बताना चाहूंगा, ये बैक्टीरिया बहुत ऐसे कीड़े मकोड़े हैं ना, बहुत ऐसे सूक्ष्म कीड़े मकोड़े या फिर बचे कुचे खाने द्रव्य पदार्थ कणों को ये खाकर जिंदा रहते हैं, ठीक है ना। और ये किस प्रकार से चलते हैं, ये जिस प्रकार से अमीबा चलता है उससे हम लोग पदाव कह रहे हैं। पदाव का मतलब होता है साधारण शब्दों में नकली पैर, कृत्रिम पांव, ठीक है ना, उसके माध्यम से ये चलती है, क्योंकि यह एक कोशिकीय प्राणी है, इसके तो अलग रूप से कोई हाथ पैर होते नहीं है, इसीलिए पदाव की सहायता से ये चलते हैं। ये किसी भी प्रकार से इनका आकार हो सकता है उस खाने को पाने के लिए, उनके शिकार को पकड़ने के लिए, याद रखना है आपको, ठीक है ना। अमीबा एक चूंकि सूक्ष्म प्राणी है तो जीवों का आहार कैसे करता है, बहुत ही छोटे छोटे जीवों का ये आहार करता है, ठीक है ना। जैसे ये जीवों को पकड़ने की कोशिश करता है तो जैसा आप सभी देख पा रहे हैं, इनके खाद्य पदार्थ इनके खाद्य धानी में फंस जाते हैं। आप देख पा रहे हैं यहाँ पर खाद्य कणिका है और ये अंतःग्रहण है, ये फंसा लिए हैं। इसने इस तरह का अपने बॉडी का मूवमेंट किया है ये पदाव के माध्यम से, ताकि यहाँ पर ये जो खाना है आकर फंस जाए और ये फिर बाहर नहीं निकल पाते हैं, और इस तरह से यह जो है इनके शरीर में फंस जाते हैं और पुनः इनका जो है ये बहिष्करण भी हो जाता है। यह बात भी आपको जान लेनी है फ्रेंड्स, ठीक है ना। खाद्यधानी वह भाग है जहां पर पदार्थ जो है वहां पर आकर फंस जाते हैं, फूड वैक्यूल कहते हैं, जिस प्रकार जो है वहां पर ही डाइजेशन यानी पाचन की क्रियाएं संपन्न होती है। यह बात भी आपको जान लेनी है। अब हम लोग इस वीडियो में आगे बढ़ेंगे और जान लेंगे इस चैप्टर से जुड़े क्वेश्चंस और आंसर्स के बारे में। तो फ्रेंड्स चलिए देख ले रहे हैं कि आखिर प्रश्न नंबर वन में हमसे क्या पूछे गए हैं। जैसा आप सभी देख पा रहे हैं, प्रश्न नंबर वन, उचित शब्द द्वारा रिक्त स्थानों की पूर्ति कीजिए। यह है आपका प्रश्न नंबर वन, जहां पर आपको कुछ ब्लैंक्स दिए गए हैं, ठीक है ना, कथन दिए गए हैं जिनमें ब्लैंक्स हैं और आपको उचित शब्द भरकर वो ब्लैंक्स, वो रिक्त स्थान आपको पूरे करने हैं। तो फ्रेंड्स चलिए देख ले रहे हैं आखिर प्रश्न नंबर कौ में हमसे क्या पूछे गए हैं। मानव पोषण के मुख्य चरण dash comma dash comma dash comma एवं डैश है।
इस तरह से आपको जो है वो कथन में पूछे जा रहे हैं कि मानव जो पोषण जो हो रहे हैं ना मानव के शरीर में, उनका मुख्य चरण क्या है, जो स्टेजेस है वो आखिर क्या है, ये आपको बताना है इस क्वेश्चंस के आंसर्स में, ठीक है ना। तो वो ब्लैंक्स आपको भरने हैं। तो आपको फ्रेंड्स लिखना क्या है, जिस तरह मैंने आपको वीडियोस में भी बताया कि सबसे पहले मा, मानव शरीर का जो पोषण होता है ना, उसमें जो मुख्य चरण आते हैं उसमें नंबर एक होता है अंतःग्रहण। अंतःग्रहण खाने का मुख द्वार से अंदर पहुंचना अंतःग्रहण कहलाता है। और पाचन, पाचन that means वो जो फूड होते हैं वो भोजन है, उनका पाचन की क्रिया संपन्न होना, ठीक है ना। और अवशोषण, अवशोषण वो जो भी पदार्थ हैं, ठीक है ना, जो सूक्ष्म पदार्थ हैं, उनका विभिन्न प्रकार के अंगों द्वारा अवशोषित हो जाना, अवशोषण, स्वांगीकरण, वह जितने भी प्रकार के पौष्टिक जो द्रव्य होते हैं, ठीक है ना, वह पौष्टिक द्रव्यों का हमारे शरीर के विभिन्न भागों तक चला जाना, मिल जाना, वह स्वांगीकरण कहलाता है। और लास्ट है निष्कासन, वर्ज्य पदार्थों का शरीर से बाहर निकल जाना निष्कासन कहलाता है, ठीक है ना। आपको ध्यान देना है फ्रेंड्स। तो आपको इस तरह से पांच जो चरण हैं मानव पोषण के वो आपको बताने हैं इस पहले नंबर क्वेश्चंस में, ठीक है ना। नेक्स्ट हम लोग आगे देख लेंगे नंबर ख में हमसे क्या पूछे गए हैं। आप सभी देख पा रहे हैं मानव शरीर की सबसे बड़ी ग्रंथि का नाम डैश है। जैसा मैंने आपको फ्रेंड्स वीडियोस में भी बताया कि मानव के जो शरीर है उसमें सबसे बड़ी ग्रंथि का नाम है यकृत, ठीक है ना। इंग्लिश में हम उन्हें लिवर के नाम से जानते हैं, यह बात भी आपको जान लेनी है फ्रेंड्स, ठीक है। नेक्स्ट हम लोग आगे बढ़ेंगे। आमाशय में हाइड्रोक्लोरिक अम्ल एवं डैश का स्राव होता है जो भोजन पर क्रियाएं करते हैं। याद रखना है आपको आमाशय, ठीक है ना, आमाशय यानी स्टमक, स्टमक में जो हाइड्रोक्लोरिक एसिड्स होते हैं और साथ में डाइजेस्टिव्स जो होते हैं वो जूसेस भी होते हैं, जिसे हम लोग हिंदी में देखा जाए तो उन्हें हम कहते हैं पाचक रस। याद रखना है आपको फ्रेंड्स, पाचक रस होते हैं किसमें, आमाशय में HCl hydrochloric अम्ल, और दूसरी तरफ पाचक रस भी होते हैं जो भोजन, जो भोजन जो आ रहे हैं ना ऊपर से, यानी मुख द्वार से जो भोजन आ रहे हैं आमाशय में, उसमें अब आकर ठहरते हैं और तीन चार घंटे वहीं पर रहते हैं और रहने के पश्चात उसी रहने के दौरान जो खाने का, भोजन की सामग्रियों का, भोजन के पदार्थों का क्या होता है, धीरे धीरे पाचन की क्रिया होने लगती है, आगे बढ़ने लगती है। लेकिन साथ में आपको यह बात भी याद रखनी है, मैंने आपको वीडियोस में भी बताई कि भोजन का पाचन हमारे मुख गुहा, मुख द्वार से ही शुरू हो जाता है लाला रसों के माध्यम से, ठीक है ना। तो फ्रेंड्स आपको लिखना है आमाशय में हाइड्रोक्लोरिक अम्ल एवं पाचक रसों का स्राव होता है जो भोजन पर क्रियाएं करते हैं। नेक्स्ट हमें आगे बढ़ना है और देख लेना है कि आखिर प्रश्न नंबर घ में हमसे क्या पूछे गए हैं। क्षुद्रांत की आंतरिक भित्ति पर अंगुली के समान अनेक प्रवर्धक होते हैं, प्रवर्ध होते हैं जो डैश कहलाते हैं। याद रखना है आपको फ्रेंड्स, जो क्षुद्रांत होते हैं, जो स्मॉल इंटेस्टाइन होते हैं, ठीक है ना, उन्हें हम हिंदी में हिंदी में कह रहे हैं क्षुद्रांत, ठीक है ना। उनकी आंतरिक संरचनाएं पर एक अंगुली के समान रचनाएं होती हैं जिसे हम इंग्लिश में विली कहते हैं और हिंदी में हम, हम उन्हें दीर्घ रोम या फिर रसांकुर कहते हैं। ये रसांकुर वह भाग है क्षुद्रांत का जिसमें विभिन्न प्रकार के पौष्टिक आहारों का अवशोषण होता है और हमारे शरीर में रक्त वाहिनियों के माध्यम से विभिन्न जगहों में ये पहुंचा दिए जाते हैं। याद रखना है, यह काम जो है क्षुद्रांत की आंतरिक संरचना दीर्घ रोम या फिर रसांकुर करते हैं, ठीक है ना। और यह बात भी आपको याद रखनी है कि क्षुद्रांत की इकाई के नाम से दीर्घ रोम या फिर रसांकुर भली भांति परिचित है। यानी अगर ऐसा पूछा जाए आपको सवाल कि क्षुद्रांत की इकाई का नाम क्या है, तो आपको लिखना है दीर्घ रोम या फिर आप लिख सकोगे रसांकुर, ठीक है ना फ्रेंड्स। नेक्स्ट हमें आगे बढ़ना है और देख लेना है कि अगले सवाल में हमसे क्या पूछे गए हैं। अमीबा अपने भोजन का पाचन, ठीक है ना, वो डैश में करता है। अमीबा अपने, आप जानते हैं अमीबा सिंगल सेल्ड, ठीक है ना, एक कोशिकीय प्राणी जो अपने भोजन का पाचन करता है, किसमें? खाद्य धानी में करता है। याद रखना है, खाद्य धानी में अमीबा के भोजन का पाचन होता है और ठीक मनुष्य के जैसा ही भोजन का उसके बाद पाचन होने के बाद बहिष्करण भी होता है। यह बात भी आपको जान लेनी है फ्रेंड्स। नेक्स्ट हम लोग आगे बढ़ेंगे और देख लेंगे कि प्रश्न नंबर टू में हमसे क्या पूछे गए हैं। प्रश्न नंबर टू, सत्य एवं असत्य कथनों को चिन्हित कीजिए। आपको कथन दिए जा रहे हैं, ठीक है ना, जो सत्य भी हो सकते हैं या फिर असत्य भी हो सकते हैं। आपको पता लगाना है कि कौन से असत्य हैं और कौन से सत्य हैं, ठीक है ना, आपको चिन्हित भी करनी है। तो फ्रेंड्स, जैसा आप सभी देख पा रहे हैं, नंबर क में पूछे गए जो सवाल है वो है मंड का पाचन आमाशय से प्रारंभ होता है। जैसा आप सभी जानते हैं कि मंड का जो पाचन है वो आमाशय से प्रारंभ नहीं होता है, यानी ये जो कथन है पूरी तरह से असत्य है। याद रखना है आपको, मंड यानी शर्करा जाति के जो भोजन होते हैं ना, ठीक है ना, उनका पाचन आमाशय से प्रारंभ नहीं होता है। नेक्स्ट हम लोग आगे बढ़ेंगे और देख लेंगे कि जीभ जो है लाला ग्रंथि को भोजन के साथ मिलाने में सहायता करती है। बिल्कुल पूरी तरह से यह कथन जो है ये सत्य है। आप सभी जानते हैं जीभ के निचले हिस्से पर जो लाला ग्रंथियां की मौजूदगी होती है और लाला ग्रंथियों से ही हमें जो लाला रस मिलते हैं वो खाने को काफी नरम बनाते हैं और बैक्टीरिया मुक्त बनाते हैं, ठीक है ना। और नरम होने के साथ साथ ये मुख द्वार, मुख द्वार के अंदर जो है ग्रसिका से अंदर चली जाती है और देन ये हमारे आंतरिक संरचनाओं, आंतरिक भागों पर पहुंचती है। यह बात भी आपको जान लेनी है फ्रेंड्स। यानी जीभ लाला ग्रंथि को भोजन के साथ मिलाने में सहायता करती है, ठीक है ना, यह बिल्कुल आपका सही बात है। और जीभ काफी एक महत्वपूर्ण हिस्सा है हमारे मुख गुहा का, ठीक है ना, भोजन को उलटने पलटने, ठीक है ना, और लाला के साथ मिलाने में ये काफी सहायता करती है, याद रखना है आपको। नेक्स्ट हम आगे बढ़ेंगे और देख लेंगे कि नंबर गौ में हमसे क्या पूछे गए हैं। पित्ताशय में पित्त रस अस्थायी रूप से भंडारित होता है, क्या यह कथन सच है या फिर गलत है? जो पित्ताशय होते हैं उसमें पित्त रस अस्थायी रूप से भंडारित होता है, यह बिल्कुल बात सच है, ठीक है ना, यह बात भी आपको जान लेनी है। पित्ताशय में यानी पित्ताशय एक थैली है जहां पर पित्त रस अस्थायी रूप से भंडारित संचित होती है, यह बात भी आपको जान लेनी है। यह काफी इंपॉर्टेंट है। पित्ताशय में जो पित्त रस होती है यह भी भोजन को आगे पचाने में काफी सहायता करती है, यह बात भी आपको जान लेनी है फ्रेंड्स, ठीक है ना। और मैंने आपको यह बात कई बार वीडियोस में भी बताया। नेक्स्ट हमें आगे बढ़ना है और देख लेना है कि रूमिनेंट निगली हुई घास को अपने मुख में वापस लाकर धीरे-धीरे चबाते रहते हैं, क्या यह बात सच है या फिर गलत है, यह बात आपको बतानी है। जैसा मैंने आपको वीडियोस में भी बताया कि रूमिनेंट वो प्राणी है जैसे कि गाय आप बोल सकते हो, आप बैल बोल सकते हो, आप घोड़ा बोल सकते हो, ये वो रूमिनेंट है जो अब जो जुगाली की प्रक्रिया को संपन्न करते हैं। याद रखना है, जुगाली की प्रक्रिया में क्या होता है, वो अपने रूमिनेंट से खाना जो है जबड़े तक, मुंह तक ले आती है और पुनः चबाकर फिर से वह रूमिनेंट तक ले जाती है। तो रूमिनेंट निगली हुई घास को अपने मुख में वापस लाकर धीरे धीरे उसे चबाते रहते हैं। क्या यह कथन सच है या गलत है? यह कथन बिल्कुल पूरी तरह से सच है। तो फ्रेंड्स, जैसा आप सभी देख पा रहे हैं, निम्न में से सही विकल्प पर सही का चिन्ह लगाएं। यह है आपका जो मेन इस प्रश्न नंबर में पूछा गया जो सवाल। इसमें आपको कई सारे सवाल दिए जाएंगे और आपको कई सारे विकल्प यानी ऑप्शन दिए जाएंगे और आपको उनमें से सही जो विकल्प है, जो सही ऑप्शन है, उसमें आपको सही का चिन्ह लगाना है। तो फ्रेंड्स चलिए देख ले रहे हैं कि आखिर प्रश्न नंबर कौ में हमसे क्या पूछा जा रहा है। वसा का पूर्ण रूपेण पाचन जिस अंग में होता है वह है नंबर वन आमाशय, नंबर टू मुख, नंबर थ्री क्षुद्रांत और नंबर फोर बृहदांत्र। तो इनमें से कौन सा वह पार्ट है, वह भाग है हमारे इस डाइजेस्टिव सिस्टम्स का जिसमें वसा का पूर्ण रूपेण पाचन होता है। तो फ्रेंड्स, जैसा आप सभी वीडियोस में भी जाना कि वसा का पूर्ण रूपेण जो पाचन है वह क्षुद्रांत में होता है, स्मॉल इंटेस्टाइन में होता है। यह बात आपको याद रखनी है फ्रेंड्स, ठीक है ना। ये आपको क्षुद्रांत आपको सिलेक्ट करनी है, ठीक है। नेक्स्ट हम आगे बढ़ रहे हैं और देख ले रहे हैं कि प्रश्न नंबर ख में हमसे क्या पूछे गए हैं। आप देख पा रहे हैं, जल का अवशोषण मुख्यतः जिस अंग द्वारा होता है वह है नंबर वन आमाशय, नंबर टू ग्रासिका, नंबर थ्री क्षुद्रांत और नंबर फोर बृहदांत्र। तो फ्रेंड्स, जैसा आपने वीडियोस में भी जाना कि जल का अवशोषण मुख्यतः जिस अंग द्वारा होता है उससे हम लोग बृहदांत्र कहते हैं, लार्ज इंटेस्टाइन कहते हैं। और लार्ज इंटेस्टाइन ही ऐसा जगह है जहां पर जो है लास्टली जल का अवशोषण हो जाती है और वर्ज्य पदार्थ उसके बाद जो है शरीर से निष्कासित कर दिए जाते हैं। तो फ्रेंड्स चलिए देख ले रहे हैं कि आखिर प्रश्न नंबर फोर में हमसे क्या पूछे गए हैं। आप सभी देख पा रहे हैं प्रश्न नंबर फोर, कॉलम ए में दिए गए कथनों का मिलान कॉलम बी में दिए गए कथनों से आपको करना है। यह है आपका सवाल, ठीक है। आपको दो कॉलम बताए जा रहे हैं और उस दो कॉलम में अलग-अलग शब्द दिए जा रहे हैं, कॉलम वन में, कॉलम ए में और कॉलम बी में। आपको उन्हीं शब्दों को एक साथ मिलान करना है सही से सोच समझकर, ठीक है ना फ्रेंड्स। आप देख पा रहे हैं कॉलम ए में दिया गया है खाद्य घटक और दूसरी तरफ कॉलम बी में आपको बताए गए हैं पाचन के उत्पाद को, ठीक है। आपको समझना है पहले, जिस तरह आप देख पा रहे हैं पिक्चर्स में भी एक तरफ कॉलम ए है और दूसरी तरफ कॉलम बी। तो खाद्य घटक में आपको दिए गए हैं कार्बोहाइड्रेट्स, प्रोटीन और वसा, ये तीन आपको दिए गए हैं कॉलम ए में खाद्य घटक है जो, और जो कॉलम बी में बताए गए हैं वो है पाचन के उत्पाद, वसा, अम्ल एवं ग्लिसरॉल, ठीक है ना, और शर्करा और अमीनो अम्ल। ये है आपको पाचन के उत्पाद। अब आपको सही रूप से मिलान करना है कि कौन से कॉलम का जो है किस तरह के शब्दों के साथ वो मैचिंग करता है, मिलान होता है। तो सबसे पहले फ्रेंड्स आपको कॉलम ए में जो शब्द लेनी है वह है कार्बोहाइड्रेट्स। कार्बोहाइड्रेट्स के पाचन का उत्पाद है शर्करा, ठीक है, आप देख पा रहे हैं यहां पर आंसर्स में भी। और प्रोटीन जो है वो अमीनो अम्ल और देन वसा, वसा अम्ल और ग्लिसरॉल, ठीक है ना। आपको पहले ये समझना है कि ये जो कार्बोहाइड्रेट है ना फ्रेंड्स, तो कार्बोहाइड्रेट जो हमारे बॉडी में है ना वो टूटने लगती है, विघटित होने लगती है। याद रखना है हमारे शरीर में जो, जो भी जटिल पदार्थ हैं उनका पाचन में क्या होता है, जटिल पदार्थ जो टूटकर वो सरल हो जाती है, वो विघटित हो जाती है, टूट जाती है। जिस तरह कार्बोहाइड्रेट टूट, टूट जाती है शर्करा में, प्रोटीन टूट जाता है एमिनो एसिड्स में, एमिनो अम्ल में, और वसा टूट जाती है वसा अम्ल एवं ग्लिसरॉल में, ठीक है ना। ये बात आपको जान लेनी है फ्रेंड्स। नेक्स्ट हमें आगे बढ़ना है और देख लेना है कि प्रश्न नंबर फाइव में हमसे क्या पूछे गए हैं। प्रश्न नंबर फाइव आप देख पा रहे हैं, दीर्घ रोम क्या है, वह कहां पाए जाते हैं एवं उनके कार्य क्या है, ये आपको बताना है। जैसा आपने वीडियोस में भी जाना फ्रेंड्स कि दीर्घ रोम आखिर क्या होते हैं और ये कहां पाए जाते हैं और उनके काम क्या है। तो फ्रेंड्स चलिए देख ले रहे हैं इस प्रश्न का उत्तर हमें किस तरह से देनी है, जैसा आप सभी देख पा रहे हैं। दीर्घ रोम क्षुद्रांत की आंतरिक भित्ति पर अंगुली के समान उभरी हुई संरचनाएं होती हैं, जिसे रसांकुर भी कहते हैं। आप सभी देख पा रहे हैं दीर्घ रोम जो विलेज होती है ना, वो क्षुद्रांत यानी स्मॉल इंटेस्टाइन की आंतरिक जो वाल होता है, आंतरिक भित्ति पर अंगुली के समान एक उभरी हुई रचनाएं होती है, जिसे रसांकुर भी कहते हैं। और इस रसांकुर का जो काम है वह फिर आपको बाद में लिखना है। जैसा आप सभी देख पा रहे हैं, दीर्घ रोम पचे हुए भोजन का अवशोषण हेतु तल क्षेत्र को बढ़ा देते हैं। याद रखना है, दीर्घरोम पचे हुए भोजन का अवशोषण करने हेतु जो तली होता है उनका, जिस तरह उंगली के समान निकले हुए होते हैं, वो फैल जाता है उस तरह से, ठीक है ना। और फैलने से उनका जो एरिया है, ठीक है ना, वो एरिया वो बढ़ जाता है। आप सभी जिस तरह से जानते हैं कि अगर हम किसी चीज को अगर लंबे से अगर रखें तो उनका एरिया स्मॉल होता है, और अगर हम धीरे-धीरे अगर उन्हें हम अकॉर्डिंगली हॉरिजॉन्टली कर दें तो उनका तल क्षेत्र जो है वो बढ़ जाता है। तो दीर्घ रोम पचे हुए भोजन के अवशोषण हेतु तल क्षेत्र को बढ़ा देते हैं और दीर्घ रोम की सतह से पचे हुए भोजन का अवशोषण होता है तथा यह रुधिर वाहिकाओं में भी then चला जाता है। यह बात आपको काफी अच्छे से लिखनी है, मेंशन भी करनी है अपने उत्तर के शीट्स में कि दीर्घ रोम की सतह पर से पचे हुए भोजन का अवशोषण होता है, then वह रुधिर वाहिकाओं द्वारा, रक्त वाहिनियों द्वारा हमारे शरीर में चला जाता है। नेक्स्ट हमें आगे बढ़ना है और देख लेना है कि प्रश्न नंबर सिक्स में हमसे क्या पूछे गए हैं। पित्त कहां निर्मित होता है या भोजन के किस घटक के पाचन में सहायता करती है। काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है फ्रेंड्स, आपको समझना है ध्यान से कि पित्त आखिर कहां निर्मित होती है। जैसा मैंने आपको वीडियोस में भी बताया, पित्त रस का स्राव यकृत, ठीक है ना, यानी मानव शरीर की सबसे बड़ी ग्रंथि है यकृत, ये करता है पित्त रस का स्राव करता है, पित्त रस को निकालता है, ठीक है ना, उसको स्रावित करता है, जिसे हम पित्ताशय नामक थैली में यह संग्रहित किया जाता है। याद रखना है आपको, पित्त रस के स्राव जो होते हैं वो यकृत में होते हैं। यकृत हमारे मनुष्य की सबसे बड़ी ग्रंथि है, ठीक है ना, और जिसे हम पित्ताशय नामक थैली में यह पित्त संग्रहित किया जाता है। पित्त जो होता है वो वसा के पाचन में काफी मदद करती है। यह बात भी आपको लिखनी है क्योंकि आपको सवाल में ही पूछे गए थे यह भोजन के किस घटक के पाचन में सहायता करती है, तो आपको लिखना है पित्त वसा के पाचन में मदद करता है, ठीक है ना। नेक्स्ट हम लोग आगे बढ़ेंगे फ्रेंड्स और देख लेंगे प्रश्न नंबर सेवन में हमसे क्या पूछे गए हैं। प्रश्न नंबर सेवन आप देख पा रहे हैं, उस कार्बोहाइड्रेट्स का नाम लिखिए जिनका पाचन रूमिनेंट द्वारा किया जाता है परंतु मानव द्वारा नहीं। इसका कारण भी आपको बताने हैं।
तो फ्रेंड्स, जैसा मैंने आपको बताया था, वो जो कार्बोहाइड्रेट्स जो है वो आखिर होते हैं सेल्यूलोज। सेल्यूलोज भी एक तरह का कार्बोहाइड्रेट होता है जिसका पाचन मनुष्य नहीं कर पाते हैं, ठीक है ना। और इनका जो इजी, बहुत ही आसानी रूप से इनका पाचन जो है वो रूमिनेंट के द्वारा हो जाता है। यह बात भी आपको जान लेनी है, क्योंकि उनके पेट्स में एक ऐसे ही बैक्टीरियाज होते हैं जिनके कारण से वो आसानी से उनका पाचन भी कर लेते हैं। तो फ्रेंड्स, चलिए देख ले रहे हैं कि इस सवाल का उत्तर हमें किस तरह से लिखना है। जैसा आप सभी देख पा रहे हैं, सेल्यूलोज एक प्रकार का कार्बोहाइड्रेट के सेल्यूलोज क्या है यह पहले आपको ब्रैकेट में बतानी है, ठीक है ना। सेल्यूलोज क्या है, एक प्रकार का कार्बोहाइड्रेट है। Then bracket को क्लोज कर देनी है। Then आपको लिखना है सेल्यूलोज के पाचन के लिए अधिक समय की आवश्यकता होती है। जैसा आप सभी जानते हैं, सेल्यूलोज आसानी से हजम यानी पाचन जो है वो नहीं हो पाता है मनुष्यों के द्वारा। और रूमिनेंट की आहार नाल मनुष्यों की आहार नाल से काफी बड़ी होती है, इसलिए सेल्यूलोज रूमिनेंट द्वारा पचाया जा सकता है, लेकिन मनुष्यों के द्वारा नहीं। यह बात भी आपको जान लेनी है फ्रेंड्स, ठीक है ना। नेक्स्ट हमें आगे बढ़ना है और देख लेना है कि प्रश्न नंबर एट में हमसे आखिर क्या पूछे गए हैं। आप देख पा रहे हैं प्रश्न नंबर एट, क्या कारण है कि हमें ग्लूकोज से ऊर्जा तुरंत प्राप्त होती है। जैसा आप सभी जानते हैं, ग्लूकोज में जितने भी सारे घटक हैं वो शरीर में टूटकर हमें जल्द से जल्द क्या करते हैं, हमें बॉडी में पानी देते हैं, ठीक है ना। और ऊर्जा वो बॉडी से हमें दे, प्रोवाइड करते हैं, प्रदान करते हैं। यह बात आपको पहले समझनी है। यानी ग्लूकोज का काफी जल्दी हमारे शरीर में विघटन हो जाता है, इसे पहले आपको समझना है। तो फ्रेंड्स चलिए देख ले रहे हैं कि इस सवाल का उत्तर हमें किस तरह से देना है। जैसा आप सभी देख पा रहे हैं, हमें ग्लूकोज से ऊर्जा तुरंत प्राप्त होती है, क्योंकि कोशिकाओं में ग्लूकोज ऑक्सीजन की मदद से कार्बन डाइऑक्साइड और पानी में आसानी से टूट जाता है और ऊर्जा निकल जाती है। यह बात आपको समझना है कि ग्लूकोज से ऊर्जा तुरंत मिलने का कारण है यह कोशिकाओं में ग्लूकोज ऑक्सीजन की मदद से क्या करती है, ये कार्बन डाइऑक्साइड का निर्माण करती है और पानी में यह आसानी से टूट जाती है। यानी पानी का क्रिएशंस और देन कार्बो कार्बन डाइऑक्साइड का क्रिएशन करती है और ऊर्जा जो है वो निकलती है, हमारी बॉडी को देती है। इसलिए ऐसा लगता है कि ग्लूकोज पीने से तुरंत हमें ऊर्जा मिल रही है। यह ऊर्जा एक्चुअली एक प्रतिक्रिया है जिसके कारण से ग्लूकोज जो है वो पूरी तरह से विघटित हो जाता है। नेक्स्ट हमें आगे बढ़ना है और जान लेना है कि प्रश्न नंबर नाइन में हमसे आखिर क्या पूछे गए हैं। आप देख पा रहे हैं प्रश्न नंबर नाइन, आहार नाल के कौन कौन से भाग द्वारा निम्न क्रियाएं संपादित होती है वो आपको बताना है। जिस तरह से आप देख पा रहे हैं आहार नाल काफी ही बड़ा, आज मैंने आपको वीडियोस में भी बताया कि आहार नाल जो होते हैं काफी लंबा होता है, काफी बड़ा होता है, उसके विभिन्न जगहों पर विभिन्न पोषण भागों के अलग-अलग नाम भी हैं, ठीक है ना, लेकिन आहार नाल एक ही है। यह बात भी मैंने आपको वीडियोस में बताई। तो फ्रेंड्स चलिए देख ले रहे हैं कि आखिर सवाल क्या है और क्या हमसे पूछे जा रहे हैं। आहार नाल के कौन से भाग में निम्न क्रियाएं होती हैं वो आपको बताना है। नंबर वन, पचे भोजन का अवशोषण यह कौन करता है वो आपको बताना है। तो फ्रेंड्स जैसा आप सभी जानते हैं कि पचे हुए भोजन का अवशोषण करते हैं क्षुद्रांत यानी छोटी आंत, ठीक है ना, स्मॉल इंटेस्टाइन, छोटी आंत, क्षुद्रांत पचे हुए भोजन का अवशोषण करती है। नंबर टू हम लोग आगे बढ़ेंगे और देख लेंगे कि भोजन को चबाना यह काम कौन करता है। तो फ्रेंड्स जैसा आप सभी जानते हैं भोजन को चबाने का काम हमारे मुख गुहिका में जो दांत होते हैं वो करते हैं। याद रखना है आपको, भोजन को चबाना मुख गुहिका में यह संपन्न होता है, याद रखना है, ठीक है ना। और नेक्स्ट हमें लिखना है कि जीवाणु नष्ट करना। तो जीवाणु नष्ट कौन करते हैं? तो आप सभी को पता है बहुत सारे जीवाणु जो हमारे लाला रस के द्वारा, लाला ग्रंथि के द्वारा जो भी रस निकल रहे हैं, लाला रस, उनसे बैक्टीरिया जो है वो जीवाणु नष्ट हो जाते हैं। लेकिन फिर भी बहुत सारे जीवाणु हैं जो हमारे शरीर के आमाशय तक पहुंचते हैं। आमाशय में बहुत ऐसे पदार्थ हैं जो जीवाणुओं को नष्ट कर देती है। यह बात भी आपको जान लेनी है, यानी जीवाणुओं नष्ट करती है आमाशय में, पूरी तरह से नष्ट हो जाती है। नेक्स्ट हमें आगे बढ़ना है और देख लेना है कि अगला जो सवाल है वो आखिर क्या है, भोजन का संपूर्ण पाचन यह कहां पर होता है। तो फ्रेंड जैसा आप सभी जानते हैं भोजन का पाचन पूरी तरह से पाचन, संपूर्ण पाचन यह क्षुद्रांत या छोटी आंत में पूरा होता है। यह बात भी आपको जान लेनी है। और देन मल का निर्माण और देन यह कहां पर होता है? तो मल का निर्माण होता है बृहदांत यानी बड़ी आंत में, और मल द्वार द्वारा इसे शरीर के बाहर निकाल दिया जाता है। मानव एवं अमीबा के पोषण में कोई एक समानता और एक अंतर आपको लिखना है। यह है आपको पूछा गया प्रश्न नंबर 10 में सवाल, ठीक है ना। पहले आपको सवाल को समझना है फ्रेंड्स। मानव का जो पोषण है और अमीबा के पोषण में आपको समानताएं भी लिखनी है एक, और एक आपको अंतर लिखना है, ठीक है। तो फ्रेंड्स चलिए देख ले रहे हैं इस सवाल का उत्तर हमें किस तरह से लिखनी है। जैसा आप सभी देख पा रहे हैं, पहले आपको लिखना है हेडिंग्स देकर समानता, आपको समानता हेडिंग देनी है और आपको समानताएं लिखनी है कि आखिर क्या समानता है अमीबा के साथ मानव के पोषण का।
पहले आपको लिखना है कि भोजन के पाचन तथा उससे प्राप्त ऊर्जा की बुनियादी प्रक्रिया अमीबा के साथ साथ इंसानों में भी समान है, जैसा आप सभी देख पा रहे हैं। नेक्स्ट आपको लिखना है, अमीबा में भोजन में पाचन रस स्रावित होता है जो भोजन पर कार्य करते हैं और इससे सरल पदार्थों में तोड़ देते हैं। तो अमीबा में क्या होता है, भोजन में पाचन रस स्रावित होते हैं और भोजन पर कार्य करते हैं और इन सरल पदार्थों में इसे तोड़ देते हैं। धीरे धीरे पचा हुआ भोजन अवशोषित हो जाता है। इसी तरह मानव में भी विभिन्न पाचक रस मुंह, पेट आदि आंत में ये पाचक रस कई जगह पर मौजूद होते हैं और यह भोजन में मिलकर काम करते हैं और इसे सरल पदार्थों में तोड़ देते हैं। जैसा आप सभी को पता है, जो भोजन है वह एक जटिल पदार्थ होता है, उनका पाचन यानी सरल पदार्थों में तोड़ देना ही पाचन कहलाती है, ठीक है ना। आपने इस वीडियोस में भी जाना। उसी तरह समानताएं जो है वो अमीबा के साथ साथ मनुष्य में एक ही तरह की होती है कि आखिर जटिल जो पदार्थ है, कार्बनिक पदार्थों का विघटन होकर विघटन कर दिया जाना ही पाचन कहलाता है। जिस तरह मनुष्य में हो रही है समान उसी तरह अमीबा में भी संपन्न हो रही है। यह होती हो रही है समानताएं। अब है कि आखिर असमानताएं, अंतर क्या है उसके बारे में हम लोग जान लेंगे कि अंतर में हमें क्या लिखना है। जैसा आप सभी देख पा रहे हैं, अंतर में आपको बताना है कि अमीबा में पाचन प्रक्रिया सरल है, जबकि मनुष्य में यह एक जटिल प्रक्रिया है। निश्चित रूप से यह सरल है इसलिए है क्योंकि अमीबा जो है वह एक कोशिकीय प्राणी है और मनुष्य जो है बहुकोशिकीय प्राणी है। यह आपको पहले समझना है क्यों सरल है और क्यों जटिल प्रक्रिया है, ठीक है ना, इसे आपको समझ लेना है। नेक्स्ट हम लोग लिखेंगे अंतःग्रहण और उत्सर्जन की प्रक्रिया भी काफी अलग-अलग है, काफी भिन्न होती है। अमीबा अपने भोजन को पदाब के माध्यम से पकड़ता है, ठीक है ना, और अवशोषण के पश्चात बिना पचा हुआ भोजन खाद्य धानी द्वारा बाहर निकाल दिया जाता है, जबकि मनुष्यों में भोजन जो जटिल पदार्थ है मुंह के अंदर ले लिया जाता है और पाचन और अवशोषण की एक जटिल प्रक्रिया से गुजरता है। भोजन का then पाचन होता है, भोजन का अवशोषण होता है, उसके पहले यह मुख गुहा से अंदर लिया जाता है, ठीक है ना, और अंत में बचा हुआ पदार्थ जो वर्ज्य पदार्थ है वह मल के रूप में निष्कासित कर दिया जाता है। इस तरह से यह अंतर है एक और एक समानता है जो अमीबा के साथ मनुष्य की पोषण को बताते हैं। नेक्स्ट हमें आगे बढ़ना है और देख लेना है कि प्रश्न नंबर 11 में हमसे क्या पूछे गए हैं। प्रश्न नंबर 11 कॉलम ए में दिए गए शब्दों का मिलान आपको कॉलम बी में दिए गए उचित कथनों के साथ आपको करनी है। आप देख पा रहे हैं कॉलम ए में जो शब्द दिए गए हैं वो है लाला ग्रंथि, नंबर 2 आमाशय, नंबर 3 में है यकृत और नंबर 4 में है मलाशय, नंबर नेक्स्ट में है क्षुद्रांत और बृहदांत, ठीक है ना।
और आपको वही दूसरी तरफ दिया गया है कॉलम बी में कुछ शब्द जो है पित्तरस का स्राव, बिना पचे भोजन का भंडारण, लाला रस स्रावित करना, अम्ल का निर्मोचन, पाचन का पूरा होना, जल का अवशोषण, मल त्याग। ये आपको शब्द दोनों तरफ कॉलम ए और कॉलम बी दिए गए हैं। आपको आप बस सोच समझ कर इनका मिलान करना है। तो फ्रेंड्स चलिए आगे बढ़ते हैं और देख ले रहे हैं कि आखिर मिलान को हम कैसे पूरा करेंगे। जिस तरह आप देख पा रहे हैं, आपको सबसे पहले कॉलम ए में जो शब्द लिए गए हैं और कॉलम बी में जो शब्द लिए गए हैं सही तरह से आपको पढ़ लेनी है, समझ लेनी है, देन आपको मिलान के लिए आगे बढ़ना है। ठीक है ना फ्रेंड्स, आपको सबसे पहले लाला ग्रंथि के लिए जो मिलान करना है वह है लाला रस स्रावित करना, कॉलम बी में आपको चूज करने हैं। ठीक है ना। नेक्स्ट जो है आमाशय, कॉलम ए में आप देख पा रहे हैं आमाशय के लिए आप कॉलम बी के कौन से शब्दों को आप चयन करेंगे, आप लिखेंगे आमाशय में अम्ल का निर्मोचन होता है, अम्ल निकलती है उससे। ठीक है ना फ्रेंड्स। और नेक्स्ट है यकृत। यकृत में आखिर क्या होता है? पित्त रस का स्रवण होता है। आप सभी को पहले जानना है यकृत में पित्त रस का स्रवण होता है। नेक्स्ट है मलाशय। मलाशय में क्या होता है? मल त्याग होती है मलाशय के माध्यम से। और देन क्षुद्रांत, क्षुद्रांत में आपको ये जो छोटी आंत होती है उसमें क्या होता है? पाचन का पूरा होना, यानी पाचन की प्रक्रिया पूरी होती है, संपन्न होती है कहां? क्षुद्रांत में। और नेक्स्ट हम लोग आगे बढ़ेंगे और देख लेंगे बृहदांत। बृहदांत में क्या होती है? तो जल का अवशोषण होती है और बिना पचे हुए जो भोजन है, जो वर्ज्य पदार्थ है, उनका भंडारण हो जाता है। यह बात भी आपको जान लेनी है। नेक्स्ट हम लोग आगे बढ़ेंगे फ्रेंड्स और देख लेंगे प्रश्न नंबर ट्वेल्व में हमसे क्या पूछे गए हैं। प्रश्न नंबर ट्वेल्व आप देख पा रहे हैं, चित्र 2.11 में दिए हुए पाचन तंत्र के आरेख को नामांकित कीजिए। आपको नामांकित करना है फ्रेंड्स। आपको पहले पाचन की जितने भी सारे जो पार्ट्स है ना, भाग है, नाम है, उनको पहले अच्छे से समझना है और देन आपको नाम जो है वो लिखनी है, जिस तरह आप देख पा रहे हैं। ठीक है ना। तो कौन सा भाग यहां पर यकृत है और कौन सा भाग यहां पर पित्ताशय है, इससे पहले आपको अच्छे से समझना है। जिस तरह आप देख पा रहे हैं पिक्चर्स में भी यकृत आप देख पा रहे हैं कौन सा पार्ट यकृत है, ठीक है ना। आमाशय ये वाला भाग है, आपने वीडियोस में भी जाना फ्रेंड्स। उसके बाद अग्नाशय वाला जो पैनक्रियाज वाला पार्ट है वो ये है। क्षुद्रांत जो है आप देख पा रहे हैं, छोटे जो पिंक है ना, पतले पतले वाले पिंक है वह है क्षुद्रांत, और, और बड़े जो गुलाबी रंग वाले नजर आ रहे हैं वह है बृहदांत, आप देख पा रहे हैं। और देन आप देख पा रहे हैं लास्ट में, अंत में मलाशय और गुदा जो है वो नजर आ रही है। तो इस प्रकार आरेख को, हर भाग को आपको नाम को बता देना है, ठीक है ना फ्रेंड्स, जिस तरह आप सभी देख पा रहे हैं। नेक्स्ट हम ले आगे बढ़ना है और देख लेना है कि प्रश्न नंबर थर्टीन में हमसे क्या पूछे गए हैं। आप देख पा रहे हैं प्रश्न नंबर तेरह, थर्टीन, क्या हम केवल हरी सब्जियों या फिर घास का भोजन कर जीवन निर्वाह कर सकते हैं? इस विषय पर आपको चर्चा करनी है, इस सवाल पर आपको चर्चा करनी है, ठीक है ना। समझना है इस पहले सवाल को फ्रेंड्स, जो हरी सब्जियां या फिर घास जो है आपको क्यों बोले जा रहा है कि उनका अगर भोजन किया जाए तो हमारा जो जीवन है वो निर्वाहन हो सकता है। पहले इसे आपको समझना है। तो आप सभी जानते हैं कार्बोहाइड्रेट होती है काफी सारी सब्जियों में, ठीक है ना, सेल्यूलोज भी होते हैं, ठीक है ना। ये बात पहले आपको समझना है। तो क्या उनको हम खाकर हम जिंदा रह सकते हैं, यह बात पर आपको चर्चा करनी है। तो फ्रेंड्स चलिए देख ले रहे हैं इस सवाल को हम किस तरह से लिख सकते हैं। तो फ्रेंड्स सबसे पहले हमें क्या करना है, आपको लिखना है कि कच्चे पत्तेदार सब्जियां और घास सेल्यूलोज से समृद्ध है। पहले ये आपको लिखना है, जो भी कच्चे पत्तेदार सब्जियां होती हैं और घास जो होती है वो सेल्यूलोज, जो कि एक प्रकार का कार्बोहाइड्रेट है, वह उनसे समृद्ध होता है, भरपूर होता है। मनुष्यों सहित कई जानवर सेल्यूलोज का पाचन नहीं कर सकते क्योंकि उनके पास विशेष एंजाइम्स और कुछ विशेष प्रकार के बैक्टीरिया नहीं होते हैं। यह बात भी आपको अपने प्रश्न के उत्तर में लिखनी है कि मनुष्य के साथ कई ऐसे जानवर हैं जो सेल्यूलोज को हजम नहीं कर सकते, उनका पाचन नहीं कर सकते, ठीक है ना, जो सेल्यूलोज को पचा सकते हैं। इसलिए हम उन सब्जियों को उबालते या पकाते हैं जो सेल्यूलोज को सरल कार्बोहाइड्रेट में तोड़ देती है। हम क्यों सब्जियां पका रहे हैं, जैसा आप सभी को आपने जाना कि जितने भी प्रकार के कार्बोहाइड्रेट हैं, प्रोटीन है ना, ये सभी टूट जाते हैं, विघटित हो जाते हैं सरल पदार्थों में, ठीक है ना। इसलिए हम सब्जियों को उबालते हैं या पकाते हैं ताकि हम आसानी से हम उनका पाचन कर पाए, क्योंकि हमारा पाचन तंत्र काफी बड़ा नहीं है और न ही हमारे पाचन तंत्र में काफी सारे ऐसे विशेष एंजाइम्स हैं जो भोजन को पचा सके, और न ही हमारे पेट में ऐसे कई विशेष प्रकार के बैक्टीरियाज होते हैं जो सेल्यूलोज का पाचन कर पाए, ठीक है ना। हम केवल सब्जियों को उबले हुए या पके हुए रूप में लेकर खाकर उसको पचा सकते हैं। यह बात पहले आपको समझना है। जब तक भोजन पचेगा नहीं तब तक हमारा जो शरीर है, हमारा जो पूरा मानव शरीर है, वो कैसे हम जीवन निर्वाह कर पाएंगे, इससे पहले आपको समझना है, ठीक है ना फ्रेंड्स। इसीलिए यह बात आपको पूरी अच्छे से आपको इस प्रश्न के उत्तर में आपको बतानी है, ठीक है ना फ्रेंड्स। तो फ्रेंड्स यह था आज का वीडियो, मिलते हैं हम लोग नेक्स्ट के वीडियोस में।